कांग्रेस ने केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में छियासठ सीटों पर उम्मीदवार तय किए हैं। दिल्ली में हुई बैठक में 41 में से 32 सीटों पर चर्चा हुई। इससे पहले 34 सीटों पर नाम फाइनल कर लिए गए थे। दो दिन की बैठक में ओलंपियन बजरंग पूनिया और विनेश फोगाट के नाम पर चर्चा नहीं हुई। बैठक के बाद प्रभारी दीपक बाबरिया ने बताया कि जिन 41 सीटों पर चर्चा हुई, उनमें से 32 पर उम्मीदवारों के नाम पर सहमति बन गई है। दो दिनों में छियासठ सीटों पर प्रत्याशी तय हो गए हैं। कुमारी शैलजा और रणदीप सिंह सुरजेवाला की उम्मीदवारी को लेकर निर्णय पार्टी आलाकमान पर छोड़ा गया है। Mallikarjun Kharge और राहुल गांधी इस पर फैसला लेंगे। बाकी 24 सीटों पर फैसला करने के लिए वरिष्ठ नेताओं की Sub-Committee बना दी गई है। इसमें Madhusudan Mistry, Ajay Maken और TS Singhdeo समेत चार लोग शामिल हैं। अभी कुछ सीटों पर इसलिए भी निर्णय नहीं हुआ है क्योंकि कांग्रेस की आम आदमी पार्टी और समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन को लेकर बातचीत शुरू हो गई है। गठबंधन के बाद कुछ सीटों पर फेरबदल भी किया जा सकता है। इससे दूसरी सूची में देरी हो सकती है। वहीं हरियाणा विधानसभा चुनाव में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गठबंधन को लेकर 5 सितंबर के बाद सब कुछ साफ हो जाएगा। इधर जहां कांग्रेस बैठकें कर रही है, उधर आम आदमी पार्टी भी अरविंद केजरीवाल की जमानत पर आने वाले फैसले का इंतजार कर रही है। गठबंधन को लेकर हरियाणा कांग्रेस प्रभारी दीपक बाबरिया ने कहा कि हमें बीजेपी को हराना है और वोटों को बंटने नहीं देना है।